वेल बच्चों, NEET 24 को लेकर कुछ मेजर अपडेट्स आ रही हैं। उसमें से मोस्ट कॉमन जो क्वेश्चन है बच्चों का कि सर एग्जाम कब होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सिलेबस क्या है और एग्जाम जो है वो ऑनलाइन मोड में होगा या ऑफलाइन मोड में होगा। जो भी आपकी क्वेरीज है उन सभी का आंसर इस वीडियो में आज किया जाएगा। So without wasting any further time आइए हम लोग हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Without wasting any further time आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात अगर हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को, सो उनका एक लोअर age limit है। लोअर age limit का मतलब क्या, अगर आप 17 साल के हैं, अगर आप 17 साल की उम्र के होंगे तभी आप लोग एग्जाम दे सकते हैं और ये 17 साल आपको 31 दिसंबर 2024 में कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। इसके अंदर ही तुम्हारे 17 साल कंप्लीट होने चाहिए जी, जो कि इसके पहले जनवरी था वो उन्होंने रूल आउट कर दिया है और उन्होंने अपडेट कर दिया है, ठीक है, सबसा। और अपर age limit जो है बिल्कुल नहीं है, मतलब अगर आप 35 साल के 40 साल के हैं तो आप बेशक एग्जाम को दे सकते हैं। फिर इसके बाद अगर आपने क्लास ट्वेल्थ अगर आपने पास किया है तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो पीसीबी में आपका 50% होना चाहिए, और अगर आप ओबीसी, एससी और एसटी से बिलोंग कर रहे हैं तो आपके पास 40% होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए भी जनरल वाला ही आपका कोटा अप्लाई यहां पे किया जाएगा जी। I hope कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डाउट क्लियर हो गया रहेगा। सेकंड जो डाउट है मुन्ना अटेम्प्ट्स लिमिट को लेकर, क्या अटेम्प्ट आने वाला है या नहीं? तो फॉर now attempt तुम्हारी अनलिमिटेड है, तुम कितने बार भी नीट के एग्जाम को दे सकते हो जी, ठीक है। फिर थर्ड क्वेरी है कि मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या होगा, तो ये आपका पेन पेपर ही होने वाला है, मतलब ये आपको ऑफलाइन होगा, ये आपका ऑनलाइन बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा। इसका रीजन क्या है कि ऑडियंस बहुत ही ज्यादा होती है और इतने ज्यादा ऑडियंस को एक साथ में ऑनलाइन जेईई में हम लोग देखते हैं ना कितना ब्रिज हो जाता है जी, ठीक है, आपका ऑफलाइन होगा। अगर हम सिलेबस के बारे में अगर हम बात करेंगे तो अगर आप देखोगे तो मार्केट में कुछ नई एनसीईआरटी और पुरानी एनसीईआरटी है। तो अभी आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको ओल्ड एनसीईआरटी अपनी कवर कर लेनी है, है ना। अब ओल्ड एनसीईआरटी में से कुछ टॉपिक्स को डिलीट किया गया है। अब एनटीए का जैसे कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट अगर आता है सिलेबस को लेकर 24 के, तो हम लोग अगर न्यू एनसीईआरटी अगर कहते हैं तो कुछ नहीं करना है, हमको टॉपिक को सिर्फ एलिमिनेट करना है। इसके लिए ओल्ड एनसीईआरटी को पहले आप लोग कर लीजिएगा, उसके बाद आप लोग न्यू एनसीईआरटी से रिवीजन कर लीजिएगा, ठीक है। फिर डिफिकल्टी लेवल क्या होगा एग्जाम का, तो कॉमन सी बात है सर, डिफिकल्टी लेवल आपका मीडियम होगा, क्योंकि ये इजी भी नहीं होगा और हार्ड भी नहीं होगा, पेपर आपका मीडियम आता है जी, ठीक है। आइए, और सबसे जो कॉमन डाउट है कि एग्जामिनेशन का डेट क्या होगा, तो अगर आप देखेंगे तो फर्स्ट, क्योंकि पहले की तरह भी मैनेज हो गया है जी, तो फर्स्ट वीक ऑफ आपके मई में आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और फर्स्ट वीक ऑफ मे जो है 24 में वो फिफ्थ मई को पड़ रहा है जी। इसका मतलब जो NEET 24 होगा वो आपका 5 मई को होने वाला है। तो टारगेट ये रखो कि दिसंबर तक अपना सिलेबस को कंप्लीट करवा लो और उसके बाद ही आप लोग क्या करो जी, अपने रिविजन्स और ये सारी चीजें चालू करो, और साथ साथ में भी आप लोग रिवीजन कर सकते हो जो भी टॉपिक आप लोगों ने पढ़ लिया है जी। इसके बाद में अगर कुछ डाउट्स है आपके तो do let us know in the comment section. और जो हमने आरटीआई फाइल की थी एनएमसी को लेकर, अभी तक उसका रिप्लाई नहीं आया सिलेबस को लेकर, उसके लिए मैं कह रहा हूं कि आप लोग ओल्ड एनसीईआरटी फॉर now आप लोग फॉलो कीजिए जी।
ठीक है। और दूसरी बड़ी बात क्या है जी, हम लोग एक तारीख से इसी चैनल पर NCERT word by word reading चालू कर रहे हैं बायोलॉजी का। उसमें क्या होगा जी, सबसे पहले मैं आप लोग को डिटेल्ड एकदम देसी भाषा में समझा दूंगा कॉन्सेप्ट, उसके बाद मैं आपको एनसीईआरटी वर्ड बाय वर्ड की रीडिंग करवा दूंगा, ठीक है, एकदम रीडिंग करवा देंगे। फिर उस पैराग्राफ से जितने पॉसिबल आपके एमसीक्यूज बनते हैं हम लोग एमसीक्यूज भी साथ साथ में यूट्यूब पे ही करते हुए चले जाएंगे जी। इससे क्या होगा जी, मोटिवेशन और कॉन्फिडेंस बड़ा होगा, बढ़ेगा हमारा, ठीक है। अब देखो इस पूरा जो हमारा थ्योरी क्लास का ये शेड्यूल्ड है, ये हमारी पहली क्लास जो बिगिन हो रही है वो किससे बिगिन हो रही है जी, वो बिगिन हो रही है हमारी ह्यूमन फिजियोलॉजी से, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन, जो कि फर्स्ट ऑफ जुलाई को होगा दोपहर के बारह बजे, ठीक है, दोपहर के बारह बजे आपकी क्लासेस होंगी जी। और ये ऑल्टरनेट डे क्लासेस चलेंगी, मतलब एक तारीख को, तीन तारीख को, फिर पांच तारीख को। और वो जो एक दिन का जो गैप रहेगा ना, वो आपके रिवीजन का गैप रहेगा, जिसमें आपको रिवाइज कर लेना है और कुछ भी अगर डाउट रहेगा तो वो डाउट्स मेरे से क्लियर करवा के ले लेना है जी। अगर आप इस सीरीज के लिए तैयार हैं तो कमेंट सेक्शन में हैशटैग तैयार आप जरूर से लिखिएगा, मैं ये मान जाऊंगा कि भैया तुम लोग यहाँ पे तैयार हो चुके हो जी। और अगर आप नए हैं तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिएगा, सारी पीडीएफ्स आपको इसी टेलीग्राम चैनल्स पर अपलोड होकर मिल जाएंगी जी। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव लगा होगा। इसके बाद तुमको किसी वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद भी अगर कुछ डाउट है do let us know in the comment section, मैं और मेरी टीम फटाफट उसका जवाब दे देंगे जी। मिलते हैं अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।